क्या रॉक वाकई ब्लड लाइन में है या वो आने वाले टाइम में Roman रेंस के साथ बड़ा खेल करने वाले हैं? क्या डब्ल्यू डब्ल्यू खुद रॉक के बिट्रेल को टीज कर रही है बार बार? सबके बारे में बात करेंगे आज की इस वीडियो में, जो कि काफ़ी कमाल की और इंटरेस्टिंग होने वाली है। उम्मीद है आप सभी को पसंद आएगी, तो लाइक करे बिना बिल्कुल ही मत जाइएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। अब रिसेंट में हुए स्मैकडाउन के एपिसोड में हमें रॉक और Roman रेंस एक साथ दिखाई दिए, जहां आके रॉक ने अपना जबरदस्त हील कैरेक्टर दिखाया, जहां वो क्राउड और फैंस पे जम के भड़के। उन्होंने कहा कि तुम्हें रेसलमेनिया 40 में हिस्ट्री का सबसे बड़ा match Roman Reigns versus Rock के बीच दिख रहा था, बट तुमने उस पर फ्लश चला डाला। We want Cody, we want Cody तुम कर रहे थे। कॉडी को अपनी स्टोरी फिनिश करनी है, उसकी तरह नहीं होता है, और काफ़ी कुछ फैंस को उन्होंने कहा और एक तरह से टारगेट करा। अब रॉक और Roman रेंस जब एक साथ दिखे तो सबको लगा होगा कि हाँ भाई दोनों साथ आ चुके हैं, जो कि नॉर्मल है, बट कुछ ऐसा हुआ जो शायद सबने नोटिस ना करा हो, बट काफ़ी कुछ ऐसा हुआ है। जैसा कि रॉक ने जब कॉडी रूट्स को धमकी देते हुए कहा कि मैं श्योर करता हूँ और पूरी ताकत लगा दूंगा कि तुम रेसलमेनिया 40 से हार के निकलो एक लूज़र के तौर पर। अब ये बात रॉक ने कही तो कॉडी रूट्स के लिए थी, सबको यही दिखाया गया, बट रॉक ने ये बात कहते हुए Roman रेंस की तरफ इशारा करा था, फिंगर करी थी, जिसे Roman रेंस नहीं देख पाए थे, जिसने कहीं ना कहीं ये टीज कर दिया है कि अभी तो रॉक बेशक Roman रेंस के साथ दिख रहे हों, बट हो सकता है कि उनके मन में कुछ बड़ा चल रहा हो और वो आने वाले टाइम में हमें देखने को मिल भी जाए। वहीं यही हिंट नहीं है, और भी हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड करी जिसमें उन्होंने शॉर्ट का टाइटल लिखा the Rock is officially a part of the Bloodline. अब देखने से तो ऐसा लग रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई कहना चाह रही है कि The Rock पार्ट हैं ब्लड लाइन के, बट ए और पार्ट में कोई गैप नहीं है, जिसका मतलब ही बिल्कुल उल्टा हो जाता है। अपार्ट का मतलब अलग होना होता है। वहीं इसके कुछ टाइम बाद डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने इस शॉर्ट वीडियो का टाइटल चेंज करा और ए और पार्ट के बीच गैप दे दिया, तो फिर ये अलग मतलब हो गया इसका। अब देख के ऐसा लगेगा कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई से शायद कोई मिस्टेक हुई हो ऐसा करने में, बट ऐसा नहीं है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, बहुत बड़ी है और ऐसा पहले भी काफ़ी बार हमने देखा है और फिर वो चीज़ें उसके बाद होती हुई भी दिखाई दी हैं। तो क्लियर है डब्ल्यू डब्ल्यू ई कहीं ना कहीं हिंट दे रही है कि फैंस को रॉक के लिए कि रॉक कुछ बड़ा खेला करेंगे Roman रेंस के साथ आने वाले टाइम में। वहीं इतने ही नहीं, और भी हिंट हैं। जब स्मैकडाउन में रॉक और Roman रेंस का प्रोमो एंड हुआ तो सभी ने हाथ ऊपर उठा के Roman रेंस को एक्नॉलेज करा, जिसमें इन सभी के हाथ की मुट्ठी बंद होती है और एक फिंगर बाहर होती है, बट आप रॉक का हाथ देखो अलग ही दिखाई दे रहा है, रॉक ने मुट्ठी बंद नहीं करी है। अब ये साइन है ही नहीं we the ones का, या यूं कहूँ एक्नॉलेज करने का, या ब्लड लाइन का साइन है ही नहीं है। तो यहाँ से भी देख के क्लियर है कि कहीं ना कहीं रॉक के माइंड में कुछ बड़ा चल रहा है, जो कि आने वाले टाइम में हमें दिखाई देगा। वहीं डब्ल्यू डब्ल्यू ई यहाँ से भी दिखाना चाह रही है कि बेशक रेसलमेनिया 40 में Roman Reigns versus Rock के बीच मैच ना दिख पाया हो, बट आने वाले टाइम में इनके बीच मैच होगा और रेसलमेनिया 40 में कुछ बड़ा हो सकता है, जो कि शायद रॉक की साइड से हो सकता है। अब क्या पता रॉक ही Roman रेंस की हार का कारण बन जाए और कॉडी रोड्स अपनी स्टोरी फिनिश करते हुए नजर आ जाए, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ट्विस्ट देखने को मिलेगा हमें। अब देखते हैं क्या होता है। अभी तो हाल फिलहाल रेसलमेनिया 40 तक का वेट करना ही पड़ेगा। देखते हैं रॉक पलटी मारते हैं या नहीं। अब आपका इस पे क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। अभी की वीडियो में इतना ही। पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.